तामबे के बरतन में पानी पीने के हैं चमतकारिक स्वास्थलाब नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारी यूट्यूब चैनल में दोस्तों हम में से ज़्यादा तर लोगों ने अपने दादा दादी से तांबे के बरतन में संग्रहित पानी पीने के स्वास लाबों के बारे में सुना होगा कुछ लोग तो पानी पीने के लिए विशेश रूप से तांबे के गिलास और जग का उपयोग करते हैं लेकिन क्या इस धारणा के पीछे वास्तों में कोई वज्यानिक समर्थन है या या एक मिथक प्रयास है बस तो आईए तांबे के बरतन में पानी पीने के बेहतरीन करणों को इस वीडियो में समझते हैं आयरुवेद के अनुसार तांबे के बरतन में संग्रहीत पानी में आपके सरीर में तीन दोस वाद, कफ और पित्त को संतुलित करने की छमता होती है और यहां ऐसा सकारादमत पानी चार्ज करके देता है तांबे के बरतन में जमा पानी तमारा जल के रूप में जाना जाता है और तामबे के बरतन में कम से कम 8 घंटे तक रखा हुआ पानी ही लापकारी होता है जब पानी तामबे के बरतन में संग्रहित किया जाता है तामबे को प्राकरतिक रूप में बैक्टिरिया नासक कहा जाता है तामबा आम जल जनित रोक जैसे डायरिया, दस्त और पीलिया को रोकने में मददगार मना जाता है जिन देशों में अच्छी सचता प्रोडाली नहीं है उन देशों में तामबा पानी को सफाई के लिए सबसे अच्छा साधन इस्तिमाल के तौर पर किया जाता है थायरेकसीन हार्मोन के असंतुलन के कारण थायराइड की बिवारी होती है थायराइड के प्रोमुक लक्षणों में तेजी से वजन घटना या बढ़ना अधिक ठकान महसूस होना आदी है कापर थायराइड ग्रंथ के बेहतर कारे करने की जरूरत का पता लगाने वाला सबसे महत्रपूल मिनरलों में से एक है थाइराइड विसेजग्यों के अमसार तांबे में रखे पानी से थाइरेकसीन हर्मोन नियंतरित होकर इस ग्रंथ की कारिपडाली को नियंतरित करता है तांबे में मस्तिस्क को उतेजित करने वाले विरोधी एठन गुड़ होते हैं इन गुड़ों की मौझूदगी मस्तिस के काम को तेजी से और अधिक कुसलता के साथ करने में मदद करती हैं गठिया या जोडों के दर्द की समस्या आजकल कम उम्र के लोगों में भी होने लगी हैं यदि आप भी समस्या से परिसान हैं तो रोज तामबे के पात्र का पानी पियें तामबे में एंटी इंफ्लेमेंटरी गुड़ होते हैं यह गुर दर्द से राहत और दर्द की वज़े से जोडों में सूजन का कारण बने गठिया और रोमेटी गठिया के ममलों में विसेश रूप से फायदे मन्द होते हैं तवचा पर सबसे अधिक प्रभाव आपकी दिन चर्या और खान पान का पड़ता हैं इसलिए अगर आप अपनी तवचा को सुन्दर बनाना चाहते हैं तो रात भर तामवे के बरतन में रखे पानी को सुबह पी लें ऐसा इसलिए क्योंकि तामवा हमारे सरीर के मेलेनिन के उत्पादन का मुख घटक है इसके लावा तामवार नई कोशकाओं के पादन में भी मदद करता है जो तवचा की सबसे उपरी परतों की भरपाई करने में मदद करता है नियमित रूप से इस नुस्खे को अपनाने से तवचा स्वस्त और चमकदार होने लगती है